नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, वीडियो मेंस एग्ज़ाम को लेकर के बड़ी अपडेट आ रही है। दोस्तों, पटवारी एग्ज़ाम, उसके बाद में कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर एग्ज़ाम और अब VDO Main एग्ज़ाम, तीनों में ही एक के बाद एक पेपर लीक की खबरें आ रही हैं। और इस बार जो पेपर लीक का पैटर्न है वो टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, ऐप के माध्यम से पेपर लीक किए जा रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जोधपुर का एक सेंटर है जहाँ पर पेपर का जो प्लास्टिक पैकिंग है, जो लिफाफे में जो पेपर आते हैं, तो वो लिफाफा डेढ़ इंच, एक, एक से डेढ़ इंच कटा हुआ था और जो कि यहाँ पर दिया हुआ है, और उसके अंदर जो पेपर की प्लास्टिक होती है वो भी डेढ़ इंच एक पेपर की कटी हुई थी। तो इससे साफ-साफ पता है कि पेपर जो है वो कहीं ना कहीं उसके माध्यम से पेपर को निकाला गया है, क्योंकि अगर मानवीय भूल से अगर आ, आ, कट लग गया होता तो लिफाफे पे कट लग सकता था, लेकिन उसके अंदर एक पेपर की जो सील है, जो प्लास्टिक की थैली आती है, उसमें भी कट था। तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं उससे पेपर लीक किया गया है। और ये पेपर कब लीक किया गया? तीन दिन पहले किया गया, चार दिन पहले किया गया या एक दिन पहले किया गया, इसका कोई आइडिया नहीं लगा सकता। तो कुल मिलाकर के VDO Main जो एग्ज़ाम है इसका पेपर लीक कर दिया गया। और केवल केवल इस सेंटर पर ही नहीं बल्कि बहुत सारे सेंटर्स पर ऐसी शिकायत आ रही है कि वहाँ पर लिफाफा पहले से खुला हुआ था, अभ्यर्थियों की शिकायत के बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। इस सेंटर पर बहुत सारे अभ्यर्थियों ने एकजुटता दिखाई और इसका विरोध किया, तब जाकर के एक लिखित में शिकायत बोर्ड के कार्यालय को लिखी गई है। हालांकि जिस तरीके से बोर्ड का रवैया रहा है और जिस तरीके से बोर्ड के अधिकारियों का जो भ्रष्टाचार में सम्मिलित होने का खुलासा हुआ है, उसके बाद से नहीं लगता कि इस पेपर, इस लेटर पे कोई कार्रवाई होगी। किसी तरह की कोई उम्मीद भी नहीं है, क्योंकि आजकल क्लीन चिट का जो है वो एक दौर चल रहा है। पेपर लीक करो, पैसे कमाओ और कोर्ट के द्वारा आपको क्लीन चिट दे दी जाती है। तो दोस्तों, ये एक और सेंटर है जहां पर कि पूरा का पूरा लिफाफा ही एक रूम में खुला हुआ था, उसमें किसी तरीके का सील ही नहीं था, पूरा लिफाफा खुला हुआ था। जब रूम में लाया गया, एक अभ्यर्थी ने अपनी आवाज़ उठाई कि ये लिफाफा पहले से खुला है तो इसको चेंज किया जाए या इस पर कोई हमारी आपत्ति है, तो अन्य कोई जो अभ्यर्थी है वो उस कैंडिडेट का उसने सहयोग नहीं किया, क्योंकि जो वहाँ पर मौजूद इंस्ट्रक्टर थे या जो वहाँ के संचालक थे, उन्होंने उस कैंडिडेट को दबाव बनाया उस पर कि आपको परीक्षा से वंचित रख दिया जाएगा। पुलिस के माध्यम से दबाव बनाया कि परीक्षा से वंचित रख के आपको थाने ले जाया जाएगा, जिसके बाद से किसी अभ्यर्थी ने आवाज़ नहीं उठाई। और इस सेंटर पर, जिसका कि नाम है मारवाड़ी सम्मेलन मुंबई राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय सांगानेर, जयपुर, इस सेंटर के माध्यम से खुलेआम पेपर लीक किया गया और कैंडिडेट्स की आवाज़ को दबाया गया। नेक्स्ट, एक कहीं कहीं पे जो ईमानदार पुलिस है उन्होंने एक जयपुर के ही एक संचालक को और प्रिंसिपल को पकड़ा है, जिसने कि पेपर लीक में जिसका हाथ था। हालांकि इनको पुलिस ने पकड़ा है, लेकिन किसी न किसी राजनीतिक दबाव के चलते इनको भी छोड़ दिया जाएगा, क्लीन चिट जो है वो दे दी जाएगी। जिस तरीके से रीट मामले में हम देख रहे हैं कि जो मुख्य आरोपी है, जो बोर्ड का अध्यक्ष था डीपी जारोली, उसी को ही क्लीन चिट दे दी गई है, जिसने कि पेपर लीक में जिसकी सबसे बड़ी भूमिका थी, राजनीतिक कारणों के चलते उसको क्लीन चिट दे दी गई। तो किसी तरह की कोई कार्रवाई की उम्मीद नहीं है, ना तो कोर्ट के माध्यम से ना ही गवर्नमेंट के माध्यम से। तो सीबीआई जांच के अलावा किसी तरीके की जांच में कोई भी कुछ निकलने वाला नहीं है। तो एक के बाद एक 2018 के बाद में जितनी भी भर्तियां हुई है सबके पेपर लीक हुए हैं, सब में बैकडोर ओएमआर घोटाला हुआ है, सब में सीटें बेची गई हैं। और इसमें न केवल आयोजित कराने वाली संस्था बल्कि सरकार में बैठे अधिकारी, मंत्री सब उसमें सम्मिलित हैं। अब देख सकते हैं कि सीकर का एजू स्पोर्ट ऐप वही ऐप है जिससे कि आपका पटवारी एग्ज़ाम और पटवारी के बाद में कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर एग्ज़ाम का पेपर लीक किया गया और अब VDO Main एग्ज़ाम का पेपर भी लीक किया गया। अगर इस पर कोई कार्रवाई होती तो शायद इस पेपर में कम से कम ये पेपर लीक नहीं होता। और ये जो ऐप है, इस ऐप के माध्यम से जो है पाँच दिन पहले जो पेपर अपडेट किया गया, जो कि उसमें रजिस्टर्ड कैंडिडेट्स को मिला, कुछ क्वेश्चंस जो है जो आ, बिना जो इसमें सीधा रजिस्ट्रेशन करते हैं, साधारण जो इसके यूजर्स हैं उनको भी क्वेश्चन मिले जिसमें कि साठ से अधिक प्रश्न आए थे। और जो इसके रजिस्टर्ड यूज़र हैं, यानी जिन्होंने पेमेंट किया है, यानी जिन्होंने गिरोह को पैसे दिए हैं बाकायदा, उनको पूरा का पूरा पेपर जो है VDO Main का पूरा का पूरा हूबहू पेपर जो इस ऐप के माध्यम से दिया गया, जो कि पेड पेपर के तौर पर इस ऐप पर उपलब्ध होता है, जो कि उस उन्हीं कैंडिडेट्स को शो होता है जिन्होंने गैंग को पैसे दिए हों और उसी नाम से उसी नंबर से जिन्होंने रजिस्ट्रेशन किया हो, जिन्हों जिस नाम से उन्होंने अपने पैसे दे कर के अपना रजिस्ट्रेशन अलग से उसको अपनी डिटेल्स दी हुई होती है। तो इस तरीके से आजकल जो है ऐप के माध्यम से पेपर लीक किए जा रहे हैं। किसी तरह की कोई कार्रवाई की उम्मीद नहीं है, ना सरकार के द्वारा ना किसी कोर्ट कचहरी के द्वारा।
तो अब आप देख सकते हैं कि इसमें बानवे प्रतिशत, बानवे पॉइंट तिरानवे प्रतिशत अभ्यर्थियों ने एग्ज़ाम दिया है। तो कट ऑफ तो हाई जानी है और जिस स्तर पर पेपर लीक किया गया है मेरे ख्याल से 160 प्लस 170 प्लस कट ऑफ जा सकती है, या हो सकता है कि 150 के आसपास भी रहे। अगर बहुत बड़े स्तर पर पेपर आउट हुआ है तो 160 प्लस भी जा सकती है, और अगर कुछ सेंटर्स पे हुआ है या एक ज़िले में हुआ है तो हो सकता है कि, लेकिन जिस तरीके से ऐप के माध्यम से पेपर लीक हुआ है तो ऐप के माध्यम से तो आप देश के किसी भी कोने में पेपर पहुंचा सकते हैं। तो लगता तो ऐसा ही है कि पेपर लीक हुआ है। 140 प्लस अगर कट ऑफ जाती है तो ये मान सकते हैं कि पेपर में बहुत बड़े स्तर पर पेपर लीक हुआ है, क्योंकि पेपर का जो स्तर था उसको देखते हुए लगता है कि जो कट ऑफ है वो 110 से ज़्यादा नहीं जानी चाहिए जनरल कट ऑफ। लेकिन अगर 140, 130 प्लस अगर कट ऑफ जाती है तो कहीं ना कहीं पेपर बड़े स्तर पर लीक किया गया है। और जिस तरीके से इस ऐप के माध्यम से 60 से अधिक प्रश्न लीक हुए हैं तो निश्चित रूप से कट ऑफ है वो 130 प्लस तो जाएगी ही जाएगी। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो कट ऑफ हाई रहने की उम्मीद है। अगर पेपर लीक बहुत बड़े स्तर पर हुआ है तो पेपर तो पूरी तरीके से लीक हुआ है, ये तो दिख ही रहा है, लेकिन कोई कार्रवाई की उम्मीद नहीं है। फिर भी फिर भी अगर आप चाहें तो आप हमें ट्विटर हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं। ट्विटर पर आप hashtag VDO main paper leak, hashtag computer instructor paper leak और इनसे रिलेटेड जो भी री एग्ज़ाम के लिए या पेपर को कैंसिल करने के लिए, एग्ज़ाम को कैंसिल करने के लिए आप ट्रेंड चला सकते हैं, वहाँ पर अपनी आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा हम कोई कार्रवाई कर भी नहीं सकते, क्योंकि कोर्ट में भी आजकल आरोपियों को बरी किया जा रहा है। तो दोस्तों अगर आपको लगता है कि इस तरीके से भर्ती परीक्षाओं में घोटाला हो रहा है तो ज़रूर हमारे साथ जुड़ें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर अपनी आवाज़ को बुलंद करें। धन्यवाद।